पाटन का हिनौता गाँव आज भी विकास की राह देख रहा है। सड़क की आस लिए कई ग्रामीण गुजर गए, लेकिन आज तक ये सिर्फ सपना ही है। जब गाँव में कोई बीमार होता है तो पूरे गाँव की साँसें फूलने लगती है। गाँव के लोग इकट्ठा होते हैं, चारपाई को लकड़ी के सहारे बांधा जाता है और फिर कंधों पर खाट रखकर मरीज को अस्पताल पहुँचाया जाता है। आज ये तस्वीर सामने आई है, लेकिन ग्रामीणों के लिए ये कोई नई बात नहीं है। कई बार तो रास्ते में ही मरीज दम तोड़ देते हैं। ग्रामीणों का कहना है कि कई बार गुहार लगाई, लेकिन न तो अधिकारियों ने उनकी कोई गुहार सुनी और न ही किसी नेता ने उनकी समस्या पर कोई ध्यान दिया। बता दें आपको कि ये गाँव पंचायत एवं विकास राज्य मंत्री राम खिलावन पटेल के क्षेत्र में आता है। तो फिलहाल सवाल यही है कि अमरपाटन से ये जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं हिनौता गाँव की, यहाँ आखिर विकास क्यों नहीं हो पाया? सड़क की आस लिए ग्रामीण आज भी यहाँ पर बैठे हैं। कई ग्रामीण तो गुजर गए हैं, लेकिन उनका इस सपना सिर्फ सपना ही रह गया। और आज भी इस तरह से किसी मरीज को जब कोई बीमार होता है और उसे अस्पताल ले जाना पड़ता है तो इलाज के लिए कुछ इस तरह से देखिए आप, कंधों पर, कंधों की सहायता से कंधों पर खाट रखकर मरीज को अस्पताल पहुँचाया जाता है। हालाँकि ग्रामीणों के लिए ये कोई नई बात नहीं है।
करें हमारे यहाँ साधन सुविधा नहीं है कुछ तो इसी व्यवस्था में ले जाते हैं। पैदल चलें, कीचड़ कीचड़ मिलेगा, रोड मिलेगी, फिर वहाँ से रोड मिलेगी वाहन वाली। हमेशा बचपन से ऐसी थी, कभी नहीं बने। कोई सरपंच बनवाना नहीं चाहता है, ना सिक्योरिटी बनवाना चाहता है, ना सरपंच बनवाना चाहता है। अब क्या करें हम गरीब लोग का, हमारे पास है कि हम बनवा लेंगे रोड। किसी की ज़मीन फंसती है तो नहीं बनवा सकते हैं।
या रोड में जैसे चलते हैं तो आदमी बीमार हो गया तब फिर इसके बाद खटोला में ले जाओ तो मर जाएगा। अस्पताल जाते जाते कोई या इतने व्यक्ति आदमी खत्म हो चुके ऐसे करते करते हैं रोड पर नहीं बन रही है, तकलीफ है पब्लिक का।
लड़कन का यहाँ से बैठाए के नदिया पार करावे के पड़त है। नदिया पार करावे के पड़त है, फिर लड़ ताके रही के लड़कन के छुट्टी होई तो वापस ले जाए के पड़ी। ते बीमार हो गया तो कंधे में न चारपाई में रखे और उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं। बड़ी मुश्किल अगर कोई पहुँच गया तो ठीक है, और नहीं रास्ता मर गया तो वापस लेके आ जाते हैं। यहाँ पे ये स्थिति है यहाँ पे।
कहीं जाना हो विद्यालय बच्चों का या कहीं भी जाना हो हमें तो मतलब पूरा कीचड़ से लथापथ जाएँ और या कि घर ही में मरें। तो सबसे बड़ी समस्या तो रोड की है। हम लोग यहाँ रहते हैं, आते तो सभी हैं, मंत्री विधायक भी आते हैं, सांसद भी, जो भी यहाँ चुनाव होता है सब आते हैं और कहते हैं कि हम करवा देंगे। छोटे बच्चों तक का भी स्कूल हमारे गाँव में है भी तो पाँचवीं तक का है, वहाँ भी साधन व्यवस्था नहीं है कि हम बच्चों का पैदल अपने से चले जाएँ।
तो देखिए, ये वाकई जो है एक सिस्टम की ही हम लापरवाही कहेंगे कि इस तरह से विकास यहाँ अब तक नहीं हो पाया। नरेंद्र पटेल का हम रुख करेंगे, हमारे संवाददाता इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। नरेंद्र, हम देख रहे हैं कि ये ग्रामीण किस तरह से कंधों पर खाट रखकर मरीज को अस्पताल ले जाते हैं। विकास जो है नहीं हो पाया, सड़क बन नहीं पाई है। जनप्रतिनिधियों की तरफ से, प्रशासन की तरफ से कोई इस पर आई है प्रतिक्रिया?
जी दीपक, बताना चाहूंगा इस तरह की जो नज़ारे हैं हमेशा बरसातों के मौसम हो ये देखने को मिलते हैं और ये यहाँ पर कई राजनेता आते हैं चले जाते हैं। सिर्फ इस गांव में जब नेता आते हैं चुनाव के समय में प्रचार प्रसार करने या फिर पंचायती का चुनाव हो या सरपंच का चुनाव हो, तब यहाँ पर आते हैं। सिर्फ मूलभूत सुविधाओं का एक लॉलीपॉप पकड़ा के जाते हैं कि हमारे द्वारा इसमें कर दी जाएगी। पिछले कई चुनाव गुजर चुके हैं, यहाँ पर कितने भी चुनाव हुए हैं सिर्फ यहाँ पर लॉलीपॉप ही दिया गया है, लेकिन आज तक सुविधाएं नहीं दी गई हैं। बिजली अगर यहाँ पे चली जाती है, खंबे गिर जाते हैं तो कई महीनों तक यहाँ पे बिजली नहीं बनती, सड़कें हैं नहीं, कोई किसी को आना है या जाना है, कोई बीमार है तो उसको बीच में ही दम तोड़ना पड़ता है। एक ये न, जो नजारा टीवी स्क्रीन पे हमारे दर्शक भी देख रहे हैं, दीपक जी आप भी देख रहे हैं, तो ये खाट पे ले जाना, बांस के बांस में चादर बांध के उसमें ले जाना, तो ये नजारा एक बार नहीं है, हर साल देखने को मिलता है।
हम्म।
और यहाँ पर कई लोगों ने, बीमारों ने यहाँ दम तोड़ तोड़ चुका है। और यहाँ पर अगर किसी सरकारी अधिकारी से अगर बाइट लेने जाएं कि इसमें क्या बोलना चाहेंगे तो वो सिर्फ मुंह फेर लेते हैं, इसमें कुछ बोलने को तैयार नहीं होते। दीपक।
ठीक है नरेंद्र, हम ये तो देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं एक लापरवाही जो है जनप्रतिनिधियों की ही हम कहेंगे कि नेता जो भी हैं चुनाव के वक्त आते तो हैं, लेकिन हम उन ग्रामीणों की भी हम बात करें तो वाकई उनका दुख बड़ा है कि वो गुहार तो लंबे वक्त से लगा रहे हैं, यहाँ तक कि वो कह रहे हैं कि कई व-, कई लोग तो गुजर भी गए हैं या आस में ये मांग में कि सड़क बनेगी, लेकिन सड़क बनी नहीं और वो जरूर गुजर गए। कितने वक्त से ये है समस्या, ग्रामीणों का क्या कहना है?
ये ग्रामीणों के माने तो करीब पंद्रह सालों से वो ऐसा दंश झेल रहे हैं जिसमें कि परिवारजनों को खो चुके हैं और आने जाने के लिए यहाँ पे सुविधाएं नहीं है।
हम्म।
स्कूल और शिक्षा की बात करें तो यहाँ पर अधूरी है, पांचवी तक स्कूल है और बरसात के मौसम में तो कहीं जाने के लिए भी यहाँ से रास्ता नहीं है। एक रास्ता कच्चा रास्ता है और दूसरा रास्ता नदी है जहाँ पानी भरा हुआ है, जहाँ से ग्रामीण जा, आ जा नहीं सकते। कई बार तो ऐसा भी देखा गया है कि कई वृद्ध लोग यहाँ पर जाते हैं, इसमें गिर जाते हैं और उन, वहां पर वो दम तोड़ देते हैं। तो ऐसे ये नजारा पहला नहीं है, कई नजारे इसमें पहले भी आ चुके हैं। बंसल न्यूज ने पहले भी एक बार पहल की थी इसी गांव के लेकर, लेकिन प्रशासन ने सिर्फ वादा किया था, लेकिन आज तक वहां पर एक ईंट भी नहीं रखी गई है। दीपक।
बिल्कुल नरेंद्र, हम भी कोशिश करेंगे जिम्मेदारों से बात करने की। फिलहाल आपका बहुत-बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए, जानकारी पहुंचाने के लिए। नरेंद्र पटेल हमारे संवाददाता जुड़े और वो ये बता रहे हैं कि करीब-करीब पंद्रह साल से जो है ग्रामीण इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब तक यहाँ विकास नहीं हो पाया है, सड़क नहीं बन पाई है। और ये आखिर तस्वीरें जो है सवाल तो खड़े करती ही हैं, शर्मसार भी करती हैं कि एक तरफ तो भारत जिस तरह से तेज़ी से अग्रसर आगे बढ़ रहा है विकास की राह पर, न्यू इंडिया के सपने देखे जा रहे हैं, लेकिन क्या ऐसे बनेगा न्यू इंडिया? और ये अमरपाटन का हिनौता गांव है, जहां आनंद नगर की ही हम बात करें तो जो रामनगर है, यहाँ पर रामनगर से महज पाँच किलोमीटर की दूरी पर यह हिनौता गांव बसा हुआ है और ग्रामीण यहाँ पर काफ़ी परेशान होते हैं। ना सिर्फ सड़क की बात है, यहाँ पर जो स्कूल की बात करें हम, पाठशाला की बात करें तो बच्चों के पढ़ने के लिए ठीक से पाठशाला की भी जो है व्यवस्था नहीं है। यहाँ पर स्कूल का विकास भी नहीं हो पाया है, शिक्षा का विकास भी ठीक से नहीं हो पाया है और सड़क का विकास भी ठीक से नहीं हो पाया है। तो आखिर ये ग्रामीण मजबूर हैं, परेशान हैं, गुहार लगा रहे हैं, लेकिन इनकी मांग पूरी नहीं हो पा रही है।